Ikigai, एक रहस्यमयी शब्द। इस जीवन में खुश रहने के लिए जरूरी है कुछ ना कुछ करते रहना, थोड़ा प्यार करना है और कुछ उम्मीद करना। इस एक पंक्ति में ना पूरे जीवन का सार छुपा है। <laughs> जी हाँ दोस्तों, हम में से कौन होगा जो एक लंबा, स्वस्थ और सुखी जीवन जीने की कल्पना नहीं करता, एक अच्छा जीवन साथी नहीं चाहता, दुख या बीमारी से बचाव नहीं चाहता, या अपने मन के सभी अरमानों, उम्मीदों और आकांक्षाओं को पूरा नहीं करना चाहता? <laughs> कोई नहीं ना। हम सब इस धरती पर एक पूरा जीवन सुख और संतुष्टि की खोज में बिता देते हैं। आज हम ऐसी ही एक अनूठी और दुनिया भर में अत्यंत लोकप्रिय किताब पर चर्चा करेंगे जिसने करोड़ों लोगों के जीवन पर एक सकारात्मक प्रभाव छोड़ा है। इस किताब का नाम है Ikigai और इसे दो लेखकों ने मिलकर लिखा है जिनके नाम है हेक्टर गार्सिया और फ्रांसेस्क मोरालेस। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पल्लवी और आइए चलते हैं जीवन की इस अबूझ पहेली को सुलझाने वाली Ikigai की यात्रा पर। Ikigai क्या है? जापानी में Ikigai उन प्रतीकों को मिलाकर लिखा जाता है जिनका अर्थ है जीवन और सार्थक होना, और जो हमेशा व्यस्त रहने की खुशी के रूप में अनुवादित किया जाता है। यहाँ व्यस्त रहने के मायने एक पूर्ण जीवन जीने के अर्थ में कहे गए हैं। आपके अंदर एक जुनून है, एक अनूठी प्रतिभा है जो आपके दिनों को अर्थ देती है और आपको अंत तक अपना सर्वश्रेष्ठ साझा करने के लिए प्रेरित करती है। यदि आप नहीं जानते कि आपकी Ikigai अभी तक क्या है, तो आपका मिशन इसे खोजना है। हमारी Ikigai हम सभी के लिए अलग है, लेकिन एक चीज जो हमारे पास समान है वो ये है कि हम सभी अर्थ की खोज कर रहे हैं, है ना? जब हम अपने दिन को उस चीज से जुड़ा महसूस करते हुए बिताते हैं जो हमारे लिए सार्थक है, तो हम अधिक पूर्ण रूप से जीते हैं। जब हम कनेक्शन खो देते हैं तो हम निराशा महसूस करते हैं। हमारी Ikigai हम में से प्रत्येक के अंदर गहराई से छिपी हुई है और इसे खोजने के लिए हमें अपने अंदर, बहुत अंदर झांकने की जरूरत है। जापान के ओकिनावा, जिसे दुनिया में सबसे अधिक आयु वाले लोगों का द्वीप भी कहा जाता है, में पैदा हुए लोगों के अनुसार हमारी Ikigai वो कारण है जिससे हम सुबह उठते हैं। एक बार जब आप अपनी Ikigai की खोज कर लेते हैं ना, तो उसका पालन करना और हर दिन उसका पोषण करना आपके जीवन में अर्थ लाएगा।
आपके जीवन में एक महत्वपूर्ण उद्देश्य हो या कई, लेकिन आपके पास एक Ikigai है जिसे आप बहुत गंभीरता से नहीं लेते। वो आराम से रहने में और आप जो कुछ भी करते हैं उसका आनंद लेने में फर्क होता है। एक बात जो स्पष्ट रूप से परिभाषित Ikigai वाले सभी लोगों में समान रूप से पाई जाती है वो ये है कि वो ना अपने जुनून का पीछा करते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। इस मूलभूत संदर्भ के साथ यहाँ शुरुआत करना अविश्वसनीय रूप से महत्वपूर्ण है। मानव विकास की कई आध्यात्मिक परंपराएं और सिद्धांत इसी के किसी न किसी रूप में मिलते प्रतीत होते हैं। ऐसा लगता है कि जीवन का उद्देश्य उद्देश्य खोजने और उद्देश्य बनाने का एक संयोजन है। आप ज़रूरी नहीं कि अपने जीवन के उद्देश्य को चुनते हैं, आप इसे ढूंढते हैं, लेकिन आप इसके साथ क्या करते हैं ये तो आप ही चुनते हैं। इसे देखने का एक और तरीका हो सकता है भाग्य और स्वतंत्र इच्छा एक साथ काम करना, यानी अपने भाग्य से प्यार करना और अपनी स्वतंत्र इच्छा से इसे सक्रिय रूप से चुनना। और फिर इसे देखने का एक और तरीका आंतरिक उद्देश्य और बाहरी उद्देश्य का एक साथ काम करना हो सकता है। अपने आंतरिक उद्देश्य यानी होने को अपने बाहरी उद्देश्य यानी करने के साथ संरेखित करना। हम अपने आगे आने वाले भागों में Ikigai में बताए गए दस नियमों की चर्चा करेंगे जो इस प्रकार हैं। सक्रिय रहें, सेवानिवृत्त न हो, हर काम धीमी गति से करें, अपना पेट पूरी तरह न भरें, अपने आप को अच्छे दोस्तों के बीच रखें, अपने अगले जन्मदिन के लिए स्वस्थ बनें, खुल के मुस्कुराएं, प्रकृति के साथ फिर से जुड़ें, कृतज्ञ बनें और वर्तमान में जिएं। इस तरह आप भी अपने Ikigai का पालन करें। जापान के इन लोगों के शतायु जीवन का रहस्य आपके सामने उजागर करना और साथ ही आपको अपनी Ikigai ढूंढने में मदद करना ही इस किताब का मूल मकसद है, क्योंकि जिन लोगों को भी Ikigai मिला है ना, वो सभी लंबा और आनंदित जीवन जी रहे हैं। एक जापानी कहावत के अनुसार सौ वर्ष जीने की चाहत आप में तभी होगी जब आपका हर पल सक्रियता से भरा हो। हम इस मूल मंत्र पर हो रही बहुत ही सुंदर चर्चा को जारी रखेंगे। आप भी बने रहें हमारे साथ। बढ़ती उम्र में भी युवा, आखिर हमारे अस्तित्व की वजह क्या है? हम सभी के मन में कभी ना कभी ये सवाल अवश्य आता है, चाहे हम जीवन में किसी भी उतार चढ़ाव से क्यों ना जूझ रहे हों या सब कुछ बिना किसी बाधा के क्यों ना चल रहा हो। क्यों, सही कहा ना? नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पल्लवी और चर्चा में है जापानी जीवन दर्शन पर आधारित एक बहुत ही प्रेरक और प्रशंसनीय किताब जिसका नाम है Ikigai.
जापानी लोगों का ऐसा मानना है कि हर एक के जीवन का एक Ikigai होता है। हम्म शायद फ्रांस के दार्शनिक इसे जीवन का उद्देश्य कहेंगे या अन्य देशों के लोग इसे किसी और नाम से पुकारेंगे। Ikigai हम सब के अंदर छुपा होता है। कुछ लोगों को ये Ikigai मिल जाता है और कुछ लोग इसकी खोज में लगे रहते हैं। एक बार आपको अपना Ikigai स्पष्ट हो जाए ना, तो फिर सुख और संतुष्टि अपने आप मिलती है और इसी से जीवन को असली अर्थ मिलता है। इस किताब से आपको जापानी लोगों के तन, मन व बुद्धि से हमेशा स्वस्थ रहने का राज भी पता चलेगा। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि यहाँ के लोग रिटायरमेंट यानी सेवानिवृत्ति जैसे शब्दों को जानते तक नहीं है। उनके लिए अपने जीवन का उद्देश्य इतना ज़रूरी होता है कि जब तक उनका शरीर साथ देता है वो लोग अपना पसंदीदा काम करते रहते हैं और इस तरह सारा समय सक्रिय और व्यस्त रहते हैं। Ikigai हमारे जीवन में बहुत गहराई में छुपा होता है और उसे ढूंढने के लिए संयम की आवश्यकता होती है। जापान के एक टापू के लोग कहते हैं कि उन सभी के लिए सुबह उठने के पीछे एक ही कारण होता है और वो है उन्हें मिला हुआ Ikigai. जापान का ये छोटा सा द्वीप ओकिनावा पूरी दुनिया में ब्लू जोन के लिए प्रसिद्ध है। ब्लू जोन यानी जहां लंबी आयु वाले बहुत सारे लोग एक साथ रहते हों। दीर्घायु होने के रहस्य के बारे में और जानकारी हासिल करते वक्त इस बात का पता चला कि जापानी लोगों के खाने पीने के तौर तरीके और उनकी खाद्य संस्कृति के साथ Ikigai का ज्ञान उनकी लंबी उम्र की एक बड़ी वजह है। यहाँ के लोग किसी बड़ी बीमारी का शिकार भी नहीं होते और अधिकतर एक पूरा जीवन स्वस्थ रहकर ही बिताते हैं। यहाँ की महिलाएं दुनिया के अन्य हिस्सों में रहने वाली महिलाओं की तुलना में अधिक समय तक स्वस्थ और जीवित रहती हैं। किताब के अगले कुछ भागों में हम ओकिनावा टापू पर रहने वाले लोगों की लंबी उम्र के पीछे के अन्य कारणों का परीक्षण भी करेंगे। पूरे विश्व में इस तरह के कुल पांच ब्लू जोन्स हैं। पांच में से तीन जगहें समुद्र के बीच बसी हैं। इस कारण वहां भौतिक सामग्री काफी सीमित है, इसलिए एक दूसरे की मदद करने के अलावा इन लोगों के पास दूसरा कोई चारा भी नहीं है। लेकिन यही काम पूरे जोश और खुशी के साथ करना ही इन लोगों की Ikigai होता है और यही इनके शतायु जीवन का राज है। जिन वैज्ञानिकों ने पांच ब्लू जोन्स का अध्ययन किया वो इसी नतीजे पर पहुंचे कि इनके दीर्घायु जीवन का राज खाद्य संस्कृति, व्यायाम, Ikigai को जानना और सामाजिक जुड़ाव जैसी बातों में छुपा है। मांसाहार और शराब जैसी चीज़ों का कम सेवन और हल्की फुल्की गतिविधियों में हमेशा व्यस्त रहना बहुत काम की चीज़ है। ये लोग बहुत ज़्यादा कसरत नहीं करते, लेकिन मीलों तक पैदल चलते हैं और अपने बगीचों में काम करते रहते हैं।
जापान में हमेशा कही जाने वाली एक लाइन कुछ इस तरह है, हारा हाचिबू, यानी उतना खाना खाइए जिससे आपका पेट केवल अस्सी प्रतिशत ही भरे। कभी भी पेट भर जाने की हद तक मत खाइए। उनका मानना है कि इससे खाना हजम करने में जो ऊर्जा खर्च होती है उसकी बचत भी होती है। पेट भर जाने के बाद का खाना, नाश्ता, मीठा या फलों का रस, ये सब चीज़ें कुछ समय के लिए आनंद देती हैं, लेकिन अगर इन्हें टाल सकें तो लंबा जीवन जी सकेंगे। यहाँ खाना भी छोटी छोटी मात्रा में ही परोसा जाता है और सामाजिक व्यवहार कहता है कि बार बार खाना न मांगा जाए तो लोग आदतन कम ही खाते हैं। ओकिनावा में लोग किसी भी अन्य जगह की तुलना में ज़्यादा दोस्ताना बर्ताव करते हैं क्योंकि ये उनकी संस्कृति का एक अभिन्न अंग है। यहाँ के लोग मुआई संकल्पना को मानते हैं, जिसका अर्थ होता है एक ही उद्देश्य से इकट्ठा हुए कई लोग। कई लोगों के लिए सिर्फ समाज सेवा करना ही उनका Ikigai होता है। हर किसी की मदद के लिए एक पूरा समूह है जो किसी भी बुरे वक्त में उनके साथ खड़ा है। यही सोचकर यहाँ के लोगों के मन में सुरक्षा की भावना रहती है और ये तनाव मुक्त और लंबा जीवन जीते हैं। तो ये थी Ikigai के बारे में जानकारी की शुरुआत। आगे आने वाले भागों में हम जानेंगे कि आज के इस युग में लोग उम्र से पहले ही बूढ़े क्यों होते हैं और साथ ही ये भी समझेंगे कि Ikigai से हमें किस तरह का फायदा हो सकता है। आप जुड़े रहें हमारे साथ। उम्र ना बढ़ने का राज। नमस्कार, मैं हूं पल्लवी। Ikigai नाम की इस बेहद लोकप्रिय किताब के सार में आज चर्चा का विषय है अपनी उम्र से कम दिखने का राज। क्या आप जानते हैं कि किस तरह छोटी छोटी बातें आपको आनंद देती हैं और दीर्घायु बनाती हैं? स्वस्थ शरीर तो स्वस्थ मन, ये पुरानी कहावत बहुत अर्थपूर्ण है और हमें सोचने पर मजबूर करने वाली भी। इससे हमें ये बात समझ आती है कि शरीर और मन दोनों ही बराबर रूप से महत्वपूर्ण हैं। इन दोनों का ही स्वास्थ्य एक दूसरे पर निर्भर करता है। इसका अर्थ यही है कि लंबे समय तक जवान रहने के लिए आपके मन का कार्यक्षम और खुला होना बहुत जरूरी है। जोश से भरा हुआ मन आपको हमेशा जवान रखता है और उम्र बढ़ने के आसार कम दिखाई देते हैं। शारीरिक व्यायाम की तरह मानसिक व्यायाम भी हमारे जीवन के लिए बहुत आवश्यक है। जब दिमाग को नई जानकारी मिलती है ना, तो दिमाग नए कनेक्शंस का निर्माण करता है और पुनर्जीवित होता है। इसीलिए नई नई बातें करना और बदलाव को स्वीकार करना बहुत ज़रूरी है। अपने दिमाग को इस तरह की ट्रेनिंग देते रहने से क्या फ़ायदे होते हैं, ये विज्ञान ने साबित कर दिया। मानसिक व्यायाम का एक और सीधा और सरल उदाहरण है कि दूसरों के साथ खेल खेलने से या गपशप करने से भी मन में एक नया जोश आ जाता है, जिससे अकेलापन और निराशा मिटती है।
तनाव हमारी लंबी आयु के लिए मारक का काम करता है। कुछ लोग जो अपनी उम्र से कहीं अधिक बूढ़े मालूम होते हैं, अध्ययन से पता चला है कि उसके पीछे की वजह अक्सर तनाव होता है। जी, तो आइए जानते हैं कि तनाव कैसे काम करता है। देखिए, आजकल लोग बहुत तेज़ गति से जीवन जी रहे हैं, साथ ही हर समय एक स्पर्धा भरे माहौल में रहते हैं। ऐसी स्थिति में हमारे जीवन को समस्या के संकेत मिलते रहते हैं और प्रतिक्रिया के तौर पर शरीर में तनाव निर्मित होता रहता है। कभी कभी ये प्रतिक्रिया हमारे लिए अच्छा काम भी करती है, क्योंकि इसकी मदद से हम खुद को अपने आसपास के माहौल में ढाल लेते हैं। कई बार ये तनाव हमारे काम आता है और हमारे बचाव के लिए उपयोगी भी सिद्ध होता है, लेकिन हर थोड़े समय के बाद इस तनाव का बार बार आना ना शरीर को यकीनन हानि पहुंचा सकता है। तनाव कम करने के लिए सजग रहना ज़रूरी है। हमें सताने वाले डर और चिंताएं चाहे असली हों या नकली, लेकिन उनसे जो तनाव पैदा होता है उसके परिणाम असली ही होते हैं। उस तनाव के हमारे मन और शरीर पर भी बुरे परिणाम होते हैं। इससे हमारी हजम करने की शक्ति और त्वचा से लेकर कई सारे अंगों पर बुरा असर पड़ता है। इसलिए समस्या आने से पहले ही हमें उसके उपाय खोजने होंगे। कई सारे लोगों ने इसके लिए माइंडफुल यानी सजग रहने की सलाह दी है। तनाव मुक्त होने के उपायों में सजग रहने को सबसे ज्यादा महत्व दिया गया है। सजगता की अवस्था तक पहुंचने का एक मार्ग है ध्यान यानी मेडिटेशन। ध्यान की मदद से हम इस विश्व से हमारी ओर आने वाली जानकारी को छान कर अपने मन में भेज सकते हैं। सांस से संबंधित व्यायाम और बॉडी स्कैन के माध्यम से भी हम इस लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं। Mindfulness यानी सजगता को हम प्रशिक्षण के माध्यम से हासिल कर सकते हैं। और हर वो काम जिसे हम ध्यान को एकाग्र करके करते हैं ना, उससे हम तनाव पर यकीनन काबू पा सकते हैं। अच्छा, ये तो आप जानते हैं ना कि ज़्यादा बैठे रहने से भी मोटापा चढ़ता है, है ना? पश्चिमी देशों में एक ही जगह बैठकर काम करने की संस्कृति बढ़ती जा रही है, जिससे हाई ब्लड प्रेशर और मोटापे जैसी बीमारियों का खतरा रहता है और ये बीमारियां समय से पूर्व मृत्यु का कारण भी बन सकती हैं। एक जगह पर लगातार बैठने की आदत को बदलना उतना भी मुश्किल नहीं है। थोड़ी सी हलचल और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किया हुआ हल्का सा बदलाव इस समस्या को जड़ से निकाल कर फेंक सकता है। जैसे कि हम हर दिन थोड़ा सा पैदल ज़रूर चलें, है ना? आ, लिफ्ट की जगह सीढ़ियों का प्रयोग करें, सामाजिक कार्यों में भाग लें, जंक फूड खाना छोड़ दें, फलों और सब्जियों का नियमित सेवन करें और खेल कूद में भाग लें। इन सबसे शरीर और मन दोनों को ऊर्जा मिलती है और साथ ही आत्मविश्वास भी बढ़ता है। लोगों की उम्र को पहचानने का सबसे सरल तरीका है उनकी त्वचा का हाल। हम्म हमारे शरीर के अंदर जो भी बदलाव होते हैं ना, वो त्वचा पे साफ नजर आते हैं। ऐसा कह सकते हैं कि हमारी त्वचा हमारे भीतर के सिस्टम का आईना होती है। विज्ञान ने यह भी साबित कर दिया है कि युवा रहने के लिए सबसे प्रभावी साधन है नींद। जी, जब हम सोते हैं तो हमारे शरीर में मेलाटोनिन हार्मोन्स तैयार होते हैं जो युवा दिखने में हमारी सहायता करते हैं।
हमारे मन में असामान्य शक्ति है। हमारा शरीर जवान दिखेगा या बूढ़ा, इस पर मन का ना बहुत प्रभाव पड़ता है। मन का कार्यरत होना और जोश से भरा होना जरूरी है। स्टोइक नजरिया यानी समस्या होते हुए भी चेहरे की हंसी नहीं खोने वाला इंसान हमेशा युवा दिखता है, और यही है Ikigai का मुख्य तत्व। अगले भाग में चर्चा करेंगे दीर्घायु जीवन और जीवन के उद्देश्य के बीच जो गहरा रिश्ता है उसके बारे में। आप बने रहें हमारे साथ। लोगोथेरेपी से Ikigai तक। जीवन कोई समस्या नहीं है जिसे हमें हर समय सुलझाना है। बस याद रखें कि जीवन का उद्देश्य है कुछ ऐसा करने में व्यस्त रहना जो आपको पसंद हो, और साथ ही ऐसे लोगों से घिरे रहना जो आपको प्यार करते हो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ पल्लवी, और इस ऑडियो समरी में प्रस्तुत है पूरी दुनिया को जीने का ढंग समझाती जापानी दर्शन पर आधारित किताब Ikigai. इस किताब को स्पेन के दो लेखकों ने मिलकर लिखा है जिनके नाम हैं हेक्टर गार्सिया और फ्रांसेस्क मोरालेस। इन दोनों ने ही लेखन जगत में बहुत नाम और प्रसिद्धि हासिल की है। व्यक्तिगत विकास और दर्शन शास्त्र पर लिखी इनकी बहुत सी किताबें बेस्ट सेलर्स के रूप में उपलब्ध हैं। आज की इस कड़ी में चर्चा का विषय है लोगोथेरेपी से Ikigai तक, अपने जीवन का उद्देश्य जानकर लंबी आयु तक जीने की कला। अब तक हमने जाना किस तरह जापान के एक छोटे से द्वीप के लोग दुनिया भर में सबसे अधिक आयु वाले समूह के रूप में जाने जाते हैं। उनके इस जीवन दर्शन का कारण है अच्छा खान पान, रहन सहन और Ikigai यानी जीने का उद्देश्य। आखिर लोगोथेरेपी किसे कहते हैं? ये मानसिक उपचार का एक ऐसा तरीका है जिसमें पीड़ित सीधे बैठकर अपने थेरेपिस्ट के कुछ ऐसे सवालों के जवाब देता है जिन्हें सुनना आमतौर पर बहुत मुश्किल होता है। जैसे किसी मरीज की आंखों में आंखें डालकर ये पूछना कि उसने अभी तक आत्महत्या क्यों नहीं की। इस सवाल के जवाब में अक्सर उस मरीज को अपने जीने की कोई अच्छी वजह मिल ही जाती है और वो फिर उसी उद्देश्य के साथ अपने आगे की यात्रा शुरू करता है। ऐसे में लोगोथेरेपी ने क्या किया? आपको जीवन जीने का मकसद ढूंढने में थोड़ी सी मदद, बस। लोगोथेरेपी आम इंसान को उनके जीवन का उद्देश्य समझने में सहयोग करती है, जिसकी वजह से उनके जीवन को नया अर्थ प्राप्त होता है, जीने की नई उम्मीद मिलती है और वो नए जोश और उत्साह के साथ आगे का जीवन जीने लगते हैं। साथ ही वो अपनी नकारात्मक कार्यशैली को बदलना और समस्याओं पर विजय प्राप्त करना भी सीख लेते हैं। चलिए अब बात करते हैं अपने अस्तित्व की लड़ाई के बारे में। देखिए, जब भी हमारे जीवन में कोई उद्देश्य नहीं होता या वो धुंधला सा होता है तो हमें अपने अस्तित्व के बारे में भी निराशा महसूस होने लगती है। ये कोई साधारण निराशा नहीं है। इस निराशा में भी एक ऊर्जा होती है जो नव निर्माण का कारण बनती है। इसलिए इस निराशा को भी एक सकारात्मक भावना के रूप में लेना चाहिए। बाकी थेरेपीज की तरह लोगोथेरेपी इस निराशा को मानसिक बीमारी भी नहीं समझती, बल्कि उसे एक आध्यात्मिक खोज की तरह देखती है। ये एक कुदरती प्रक्रिया है जिसमें लोग खुद से या किसी और की मदद से अपने अस्तित्व की खोज करने में सफल होते हैं। हम्म इसकी मदद से वो एक नई संतुष्टि की अनुभूति पाते हैं और अपने जीवन का अंतिम लक्ष्य पाने की यात्रा करते हैं। हमने आज तक क्या हासिल किया है और आगे क्या हासिल करना है, इसके बीच जो अंतर होता है ना, वही हमारे अंदर तनाव का निर्माण करता है। कई बार यही तनाव हमारे अच्छे स्वास्थ्य का कारण बनता है। जब हमें अपने जीवन में कोई चीज़ हासिल करनी होती है तो हम आराम तलब या सुस्त जीवन जीना पसंद नहीं करते, उल्टा हम चुनौतियों से भरा जीवन पसंद करते हैं, है ना। इसके विरुद्ध आज के आधुनिक समाज में लोग वो नहीं करते जो उन्हें करना अच्छा लगता है, बल्कि वो करते हैं जो उन्हें बताया जाता है। खुद की पसंद का काम छोड़कर बाकी लोग जो काम कर रहे हो ना, उसे ही करने का दिखावा करते हैं, या सिर्फ आर्थिक आज़ादी पाने के लिए इस भागदौड़ में अपने मन के खिलाफ काम करने को तैयार हो जाते हैं। और फिर कभी ना कभी ये आंतरिक लड़ाई इतने बड़े पैमाने पर पहुंच जाती है कि उनके मन में आत्महत्या करने तक के विचार आने लगते हैं। संडे न्यूरोसिस इसी का एक प्रकार है। छुट्टी का दिन होने के कारण अक्सर लोगों के पास कोई व्यावसायिक या दूसरा काम नहीं होता और इस वजह से उन्हें सुबह उठने का उद्देश्य भी नहीं मिलता। उन्हें अपने अंदर एक खालीपन सा महसूस होता है और आज उठकर क्या करना है का जवाब खुद ही ढूंढना पड़ता है। जब वो आज का दिन खुशी से कैसे बिताएं जैसे सवालों के जवाबों की खोज करते हैं ना, तो असल में वो लोग Ikigai की खोज करने में लगते हैं, समझे? लोगोथेरेपी के अनुसार जब भी कभी इंसान को उसके जीवन का उद्देश्य प्राप्त होता है तो वो अपने अस्तित्व की लड़ाई जीत लेता है। अपने उद्देश्य को कृति में बदलकर एक अलग ही संतुष्टि मिलती है और किसी तरह का भी अफसोस नहीं होता। हम लोग जो अक्सर अपने अंदर एक खालीपन महसूस करते हैं ना, वो इसीलिए क्योंकि अपने उद्देश्य को ढूंढ पाने और अपने मन की लड़ाई को जीतने में हम सक्षम नहीं हो पाते। इस चर्चा के अगले भाग में हम लोगोथेरेपी और मोरिता थेरेपी और इनसे जुड़ी Ikigai के बारे में बातें करेंगे। आप कहीं मत जाइएगा, बने रहें हमारे साथ। मोरिता थेरेपी के सिद्धांत। हमारी Ikigai हम सभी के लिए अलग है, लेकिन हमारे पास एक चीज समान है कि हम सभी अपने जीवन का अर्थ खोज रहे हैं। <laughs> जी हाँ दोस्तों, हेक्टर गार्सिया की इस बात से कौन सहमत नहीं होगा। ये समय बहुमूल्य है और हमें इन बहुमूल्य पलों को बेकार नहीं गंवाना है। आज की कड़ी में बात करते हैं मोरिता थेरेपी की। जीवन दर्शन पर आधारित इस अनोखे इलाज के तरीके ने जापान पर एक अनोखी छाप छोड़ी है। <laughs> नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पल्लवी।
तो जिस दशक में लोगोथेरेपी की खोज हुई थी, लगभग उसी दशक में जापान के शोमा मोरिता ने भी जीवन उद्देश्य के आधार पर एक थेरेपी को विकसित किया था, जिसका उपयोग न्यूरोसिस, ओ सी डी और सर्जरी के बाद होने वाली निराशा से लड़ने के लिए किया जाता है। एक मनोचिकित्सक होने के साथ साथ मोरिता ज़ेन बुद्धिस्ट भी थे और विज्ञान, दर्शन और आध्यात्म से मिले अपने ज्ञान को समाज कल्याण में लगाने के इच्छुक भी। मानसिक उपचार के ज़्यादातर तरीकों में इंसान की भावनाओं पर काम किया जाता है। उन्हें अपनी भावनाओं पर काबू रखने की सलाह दी जाती है, जबकि मोरिता थेरेपी में अपनी भावनाओं को स्वीकार करने के साथ साथ उनका नवनिर्माण करना भी सिखाया जाता है। इस थेरेपी में किसी भी लक्षण को नज़रअंदाज करने की सलाह नहीं दी जाती, बल्कि इसमें हमारी इच्छाओं, आकांक्षाओं, डर, निराशा और चिंताओं जैसी सभी भावनाओं को स्वीकार करने की सलाह दी जाती है। इस थेरेपी के मूल सिद्धांत इस प्रकार हैं। एक, अपनी भावनाओं को स्वीकार करें। जब आपको किसी काम के बारे में सनक भरे विचार आ रहे हों तो उन्हें रोकने की या उनसे भागने की कोशिश न करें। हम कोई भावना गढ़ नहीं सकते, वो तो अपने आप निर्मित होती है। किसी मौसम की तरह उन्हें बदलते हुए देखें और पूरे मन से स्वीकार करें। दो, जो कर रहे हों वही करें। लक्षणों को नज़रअंदाज किए बगैर अपना काम करते रहें। हमें बस अपना ध्यान वर्तमान में केंद्रित करना है, बाकी इलाज पद्धति अपना काम करती रहेगी। मोरिता में कभी भी वजह ढूंढने के लिए या स्पष्टीकरण देने के लिए नहीं कहा जाता। तीन, अपने जीवन उद्देश्य की खोज करें। हम अपनी भावनाओं पर काबू नहीं पा सकते तो क्या हुआ, अपनी दिनचर्या पर तो ज़रूर काबू पा सकते हैं ना। जीवन से जुड़े कई सवालों के जवाब हमें अपने अंदर ही मिलते हैं, बस उन्हें खोजने और अपने अंदर के Ikigai को ढूंढने की तैयारी होनी चाहिए। आइए अब इस थेरेपी के चार पड़ावों की चर्चा करते हैं जो करीब पंद्रह से इक्कीस दिन तक चलते हैं। पहले पड़ाव में मरीज को सिर्फ आराम करने के लिए एक अलग कमरे में भेज दिया जाता है, जहां बाहरी दुनिया, टीवी, किताब या दोस्तों से सभी संपर्क तोड़ दिए जाते हैं। उसे केवल सोकर अपना ज़्यादा समय गुजारना होता है। ये शरीर और मन को शांत करने का प्रयोग है। दूसरे पड़ाव में शांत और कुदरती माहौल में टहलना, हल्के व्यायाम और एक डायरी में अपने मन के भावों को लिखने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। एक हफ्ते तक एकाकी जीवन जीने के बाद लगभग सभी को ये पड़ाव बहुत पसंद आता है। तीसरा पड़ाव थोड़ा मुश्किल होता है, जिसमें पहाड़ पर चढ़ना, लकड़ी काटना और सिरामिक के बर्तन बनाना शामिल है। इस चरण में मरीज को केवल काम संबंधी बात करने की अनुमति होती है। और चौथे पड़ाव में फिर एक बार सामाजिक और वास्तविक दुनिया से जुड़ने को कहा जाता है।
इसके बाद भी मरीज थेरेपी के दौरान सीखे हुए ध्यान और कला का इस्तेमाल करता रहता है। इस पूरी प्रक्रिया का एक ही मकसद होता है, दुनिया को एक नया और ऐसा विकसित इंसान देना जिसके पास उसके जीवन का प्रेरक उद्देश्य हो। और अब बात करते हैं Ikigai की। लोगो थेरेपी और मोरिता थेरेपी दोनों ही आप अपने अनुभव से प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए किसी मार्गदर्शक या आध्यात्मिक शिविर की जरूरत नहीं है। Ikigai आपके अस्तित्व की लड़ाई है। अगर एक बार आप इसे जीत लेते हैं और अपना Ikigai समझ लेते हैं, फिर आपको साहस के साथ इस रास्ते पर चलने से कोई नहीं रोक सकता। इस रास्ते पर चलने के लिए लगने वाले मूलभूत साधनों की जानकारी पर भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे। आपने जिस कार्य का चुनाव किया है उसके प्रति आपके मन में आस्था हो, आपका आहार सही हो, आप कम मात्रा में ही सही लेकिन रोज व्यायाम करते हो, बस इतना ही जरूरी है। कठिन परिस्थितियों में भी हार न मानकर उनका सामना करने के लिए अगर आप तैयार हों तो आपके लिए इस दुनिया में परिवर्तन और विकास के कई मौके आएंगे जो आपको अपने लक्ष्य तक ले जाएंगे। अब आप बताइए, आपको जिस काम को करने की प्रेरणा मिलती है, क्या आप खुद को उस काम में पूरी तरह से झोंकने को तैयार हैं? हम इस विषय पर बात करते रहेंगे, आप कहीं मत जाइएगा, जुड़े रहें हमारे साथ। प्रवाह की खोज। हम जैसा हमेशा करते हैं ना, वैसे बनते हैं। तो उत्कृष्टता हमारे लिए कोई कार्य नहीं बल्कि एक आदत है। महान दार्शनिक अरस्तु ने कितना सही कहा है, है ना? नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ पल्लवी और हमारी चर्चा का विषय है जापानी जीवन दर्शन को बहुत ही खूबी से समझाती पूरी दुनिया में प्रसिद्ध किताब Ikigai. दोस्तों, इस किताब को लिखा है हेक्टर गार्सिया और फ्रांसेस्क मोरालेस की जोड़ी ने, जो स्पेन के रहने वाले हैं। ये किताब सबसे पहले स्पेनिश भाषा में लिखी गई थी, बाद में इसका अनेक भाषाओं में अनुवाद किया गया। तो आज के इस भाग में बात करेंगे कि हमें किस तरह जीवन प्रवाह के साथ बहते हुए अपने काम और खाली समय का इस्तेमाल अपने विकास के लिए करना चाहिए। अंग्रेजी में ना अक्सर कहा जाता है गो विद the flow, सुना है ना आपने, यानी प्रवाह के साथ जाएं। ऐसा सोचिए कि आप अपनी मनपसंद जगह पर आइस स्केटिंग कर रहे हैं, आपके दोनों ओर सफ़ेद बर्फ उड़ रही है, माहौल में मस्ती है और <laughs> आपको बहुत मज़ा आ रहा है। ऐसे में सब दुनिया भुलाकर अपना ध्यान केवल अपना संतुलन बनाते हुए स्केटिंग करने में होता है। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि उस पल आपको एकदम केंद्रित रहते हुए क्या करना है। उस समय ना अतीत की चिंता होती है, ना आने वाले कल की परवाह। ऐसे में ना आपके लिए स्केटिंग की वो क्रिया और सजगता की वो अनुभूति तीन अलग अलग रूप न लेकर एक हो जाते हैं। जब आप उस अनुभव में पूरी तरह डूब जाते हैं तो कोई दूसरा ख्याल आपको आता ही नहीं, आपकी ईगो खत्म हो जाती है और उस काम के साथ आप एक रूप हो जाते हैं। और इसे ही कहते हैं प्रवाह के साथ जाना। हम में से सभी ने कभी ना कभी इस एक रूपता का अनुभव ज़रूर किया होगा। जब हम अपने पसंद का काम करते हैं ना, तो हमें सेंस और टाइम दोनों का ही एहसास नहीं होता।
किताब पढ़ने के शौकीन खाना पीना भूलकर समय की परवाह किए बिना घंटों तक किताबों में तल्लीन रहते हैं। ऐसे ही खाना पकाने के शौकीन लोग सर्दी गर्मी की फिक्र किए बिना एक लंबा समय रसोई घर में बिता देते हैं। और इसके उलट जब भी हम कुछ ऐसा करते हैं जो हमें पसंद नहीं, तो भाई समय बीतता ही नहीं, हम घड़ी की तरफ देखते रह जाते हैं। ना तो जी काम आगे बढ़ता है और ना ही घड़ी की सुई। इसमें एक और मज़ेदार बात यह भी है कि जो काम किसी एक को पसंद आता है ना, वो किसी दूसरे को तकलीफ देह लग सकता है। ऐसा कौन सा काम है जिसे करते वक्त आप सबसे ज़्यादा खुश होते हैं और समय को भूलकर उसे करने में डूब जाते हैं, अपनी सभी समस्याओं को भूल जाते हैं? इस सवाल का जवाब ढूंढना ही Ikigai की खोज है, समझे? प्रवाह यानी फ्लो का मतलब ऐसी अवस्था है जिसमें हम आनंदित, उत्साहित और सृजनशील जीवन जीते हैं और तन मन खोकर उस काम में जुट जाते हैं। जैसे अपने Ikigai के अनुरूप जीवन जीते हुए खुशी पाने का कोई जादुई सूत्र नहीं है, उसी प्रकार से प्रवाह में जाने के लिए भी कोई विधि नहीं है। उस अवस्था में पहुंचने और उसी में रहने के लिए सर्वोत्कृष्ट अनुभव की आवश्यकता होती है। इस अनुभव को पाने के लिए हमें अपने आप को ऐसे कामों में व्यस्त करना चाहिए जो हमें इस अनुभव के पास जाने में मदद कर सके। बिना वजह पेट भरकर खाने, ड्रग्स और शराब का सेवन करने और टीवी के सामने बैठकर क्षणिक और नकली आनंद लेने के बजाय हमें उच्च स्तरीय और स्थायी आनंद की खोज करनी चाहिए। सिर्फ सृजनात्मक काम करने वाले लोग ही इस अवस्था में नहीं जीते, बल्कि बहुत सारे खिलाड़ी, एथलीट्स, शतरंज खेलने वाले और इंजीनियर भी अपना काफ़ी समय इस अवस्था में बिताते हैं। शतरंज के खिलाड़ी अपनी अगली चाल सोचते समय, गणितज्ञ कोई सूत्र खोजते समय और डॉक्टर ऑपरेशन करते समय अक्सर इसी अवस्था में चले जाते हैं। कई सारे प्रयोगों के बाद ये नतीजा निकला है कि प्रवाह की अवस्था हर उम्र, संस्कृति और जगह के लोगों के लिए एक जैसी होती है, भले ही वो दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों, न्यूयॉर्क हो या फिर ओकिनावा, सभी की प्रवाह की अवस्था एक जैसी होती है। लेकिन जब हम उस अवस्था में जाते हैं तो हमारे मन पर उसका क्या परिणाम होता है? ऐसे में हम उस कार्य में पूरी तरह डूब जाते हैं और हमारे मन में कोई और विचार नहीं होता। लेकिन जब हम प्रवाह में नहीं होते हैं तो चाहे हम कोई भी काम कर रहे हों, पर हमारा मन दूसरे विचारों में उलझा रहता है। अगर कोई महत्वपूर्ण कार्य करते वक्त आपको भी ऐसा महसूस होता हो कि आपकी एकाग्रता अक्सर भंग होती है, तो आप हमारे आने वाले भागों में इस Audiobook समरी को सुनते रहें, जिनमें हम कुछ ऐसे उपायों पर चर्चा करेंगे जो आपको प्रवाह में आने में मदद करेंगे। ये चर्चा अभी दूर तक चलने वाली है, आप भी चलते रहें हमारे साथ।
Go with the flow. सबसे खुश लोग वो नहीं हैं जो सबसे ज़्यादा हासिल करते हैं, बल्कि वो हैं जो प्रवाह की स्थिति में दूसरों की तुलना में अधिक समय व्यतीत करते हैं। नमस्कार, मैं हूं पल्लवी। अंग्रेजी की इस कहावत गो विद the flow यानी प्रवाह के साथ जाएं के बारे में हमने पिछले भाग में भी चर्चा की थी। तो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए Ikigai नाम की इस बेहद लोकप्रिय किताब के सार में आज चर्चा का विषय है कुछ ऐसे उपाय जो आपको प्रवाह में आने में मदद करेंगे। तो शुरू करें। देखिए, अगर कोई महत्वपूर्ण कार्य करते वक्त आपको भी ऐसा महसूस हो कि आप केंद्रित होकर कुछ नहीं कर पाते या आपकी एकाग्रता अक्सर भंग होती है, तो आइए जानते हैं कि वो क्या उपाय हैं जो आपको इस समस्या का समाधान देते हुए प्रवाह में आने में मदद करेंगे। प्रवाह में लाने वाली सात अवस्थाएं होती हैं। एक, क्या करना है इसका पता होना आवश्यक है। दो, इसे कैसे करना है ये जानना आवश्यक है। तीन, हम इस कार्य को कितने अच्छे तरीके से कर सकते हैं इसकी जानकारी होना। चार, अगर कार्य में दिशा महत्वपूर्ण हो तो कहाँ जाना है ये पता होना चाहिए। पाँच, सामने कौन सी चुनौतियां हैं इसकी जानकारी होना। छः, कौन सी कुशलताओं की ज़रूरत है ये पता होना। और सात, मन को विचलित न होने देना। आइए अब इन अवस्थाओं तक पहुंचने के उपाय के बारे में बात करते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि आप कुछ मुश्किल काम खोजें ताकि उसे करने में आप अपने कंफर्ट जोन यानी आराम के दायरे से बाहर आ सकें। हर काम, खेल या नौकरी के कुछ नियम होते हैं होते हैं ना, और उनके आधार पर ही ये काम किए जाते हैं। इसी तरह इन कामों के लिए कुछ कुशलताओं की भी ज़रूरत पड़ती है। साथ ही जो गतिविधियां बेहद आसान होती हैं वो बोरियत को बढ़ाती हैं, और अगर बहुत कठिन हो तो उस काम को अधूरा छोड़ देने की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए इन दोनों के बीच के मार्ग को पाना ज़रूरी है। काम करते वक्त नई चुनौतियों का सामना करते रहना चाहिए। इससे हमें स्वयं को आगे बढ़ने के लिए ऊर्जा मिलती रहती है। हर बार काम करते वक्त कुछ ऐसा करें कि आपके आराम का दायरा टूटता रहे। पढ़ने जैसे मामूली काम के लिए भी कुछ गुण और ज्ञान की ज़रूरत होती है। जैसे अगर हम किसी ऐसी किताब को उठा लें जिसके विषय के बारे में हमें कोई जानकारी नहीं, तो वो ज़्यादा देर तक हमें बांध नहीं पाएगी ना। वहीं अगर हम अपनी रुचि और क्षमता के हिसाब से कोई किताब पढ़ेंगे तो हमें आनंद भी आएगा और हमारी बुद्धि को भी गति मिलेगी। यह आनंद और प्रवाह इस बात की पुष्टि करता है कि हम सही मार्ग पर हैं और अपने Ikigai के हिसाब से काम कर रहे हैं। इसके साथ ही अपने लिए स्पष्ट और पक्का लक्ष्य तय करें। नियंत्रण के साथ खेले जाने वाले खेल जैसे वीडियो गेम्स, बोर्ड गेम्स वगैरह नियमों की मदद से खेले जाते हैं, इसलिए इन खेलों में प्रवाह पाने की संभावना ज़्यादा होती है। तय किए गए नियमों के हिसाब से खेलने के कारण अपने सामने वाले को हराना ही इन खेलों का मकसद होता है। साथ ही अपने ही रिकॉर्ड्स तोड़ना भी एक लक्ष्य हो सकता है।
काश जीवन के लक्ष्य भी इतने ही स्पष्ट हो पाते। एक बड़ी कंपनी में हुए सर्वे के अनुसार अक्सर कर्मचारियों को ये शिकायत होती थी कि उनके बॉस उन्हें ठीक ढंग से काम नहीं समझाते। इससे उन्हें पता ही नहीं चलता था कि उन्हें करना क्या है। ये अफसर बड़ी बड़ी प्लानिंग और रणनीति तो बना लेते हैं, पर आपके सामने कोई स्पष्ट और पक्का लक्ष्य नहीं रखते। किसी भी दिशा में आगे बढ़ने के लिए सिर्फ नक्शा ही नहीं, कंपास भी होना चाहिए, है ना? किसी कारोबार या कोई सृजनात्मक काम करते वक्त ये पता होना ज़रूरी होता है कि उस काम से हमें क्या हासिल करना है। प्रवाह हासिल करने के लिए काम शुरू करने से पहले स्पष्ट लक्ष्य का होना जितना आवश्यक है, उतना ही ज़रूरी है काम में अपने आप को झोंक देना। एक ही लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करें। आज की तकनीक की वजह से हम एक बड़ी समस्या का सामना कर रहे हैं और वो है हमारा विचलित मन, जिसके कारण हम किसी एक कार्य पर ध्यान केंद्रित नहीं कर पाते। ईमेल लिखते लिखते फ़ोन को देखना या सोशल मीडिया पर नज़र घुमाना या साइड में यूट्यूब पर कोई वीडियो देखना या पॉपअप मैसेजेस के जवाब देना, इन सब के बीच ईमेल लिखने का काम बीच में ही रह जाता है। हुआ है ना हम सबके साथ। किसी समय में लोगों को ये गलतफहमी थी कि इस तरह की मल्टीटास्किंग से उनका समय बचता है, पर अब ये तय हो चुका है कि इसका परिणाम उल्टा ही निकलता है। जी, इस तरह एक काम से दूसरे काम पर छलांग लगाते रहना ना हमारी ऊर्जा और समय दोनों को बर्बाद करता है। एक ही काम पर ध्यान केंद्रित करना प्रवाह पाने की सबसे महत्वपूर्ण ज़रूरत है। किसी भी काम को एकाग्रता के साथ करने के लिए इन दो बातों का होना ज़रूरी है, काम के लिए अच्छा माहौल और जो हम कर रहे हैं उसके बारे में आत्मविश्वास। इस विषय पर आगे भी बात करते रहेंगे और जानेंगे जापान में Ikigai के माध्यम से प्रवाह में रहने का महत्व किसे पता चला। जानना है ना, तो बने रहें हमारे साथ। Ikigai के लिए प्रवाह। नमस्कार दोस्तों, जापानी जीवन दर्शन पर आधारित किताब Ikigai पर इस चर्चा में अब बात करते हैं Ikigai ढूंढने के लिए प्रवाह के अनुभव पर। मैं हूं आपके साथ Pallavi. Swedish Council for Working Life and Social Research नामक एक संस्था ने एक सर्वे किया जिसमें उन्होंने बीस से चौबीस साल के युवाओं का अध्ययन करके ये पता लगाया कि जो लोग स्मार्टफोन्स के आदी होते हैं वो बहुत कम नींद ले पाते हैं, अपने साथ के लोगों से कम घुल मिल पाते हैं और उनमें अवसाद के लक्षण स्पष्ट दिखाई देते हैं। तो इस महामारी से बचने के कुछ उपाय इस तरह हैं। सोने से पहले और उठने के तुरंत बाद किसी भी स्क्रीन, मोबाइल या टीवी को न देखें। कोई भी ज़रूरी काम करते वक्त या तो अपना मोबाइल बंद कर दें या व्यर्थ के मैसेजेस या नोटिफिकेशंस को ऑफ कर दें। हफ्ते में एक दिन, खासकर शनिवार या रविवार को टेक्नोलॉजी का उपवास रखें। उस दिन ऐसी किसी जगह पर जाएं जहां वाईफाई की सुविधा न हो।
दिन भर में बस एक या दो ईमेल्स का ही जवाब दें और उसके लिए समय तय कर लें। इसी तरह बिल भरने और फ़ोन पर बात करने के लिए भी समय नियत कर लें। मन भटकने लगे ना तो उसे सजग रखने के लिए टहलने या तैरने जैसे काम करें या Mindfulness जैसी किसी ध्यान पद्धति की मदद लें। जापान में कलाकार, इंजीनियर, शोधकर्ता और ओताकुस यानी जापानी कार्टून एनिमे में दिलचस्पी रखने वाले, इन सभी को Ikigai के माध्यम से प्रवाह में रहने का महत्व पता चला है। जापान के लोग सिर्फ बहुत काम ही नहीं करते बल्कि पूरी मेहनत से अपने आप को काम में झोंक देते हैं। जापानी भाषा में जो पहला शब्द सिखाया जाता है ना, वो है गंबारू, जिसका अर्थ है डटे रहना या अपना श्रेष्ठ करते हुए दृढ़ बने रहना। जापान के लोग छोटे से छोटा काम भी बहुत मन से करते हैं, पूरे मन से। रिटायर होने के बाद भी खेतों में काम करते हैं, छुट्टी के दिन भी दुकानों में सामान बेचते हैं। उन सभी के अंदर काम के प्रति आस्था नजर आती है। इस देश ने टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में असाधारण विकास किया है, वहीं दूसरी ओर हस्तकला और अपनी संस्कृति को भी बहुत संभाल कर रखा हुआ है। प्रवाह में आने के लिए एकांतवास भी बहुत उपयोगी है। कई लोग अकेले रहने वालों को अजीब मानते हैं, पर फालतू लोगों से मिलने में समय बिताने के बजाय उन्हें अपने पसंदीदा कामों में समय देना ज़्यादा पसंद आता है। प्रख्यात उपन्यासकार हारुकी मुराकामी इसकी एक मिसाल है। वो बहुत कम लोगों से मिलते थे। ये ऐसे लोग हैं जो प्रवाह में रहकर अपने जीवन का असाधारण इस्तेमाल करते हैं। प्रशिक्षण के माध्यम से हम प्रवाह की अवस्था में जल्दी पहुंच सकते हैं और ध्यान मन को प्रशिक्षित करने का सबसे प्रभावी माध्यम है। ध्यान के कई सारे तरीके हैं, लेकिन सभी का लक्ष्य एक ही है, मन को शांत करना, विचारों को देखना, भावनाओं को जानना और खुद को एक ही जगह पर केंद्रित करना। इसे सही तरीके से करने के बारे में चिंतित होने के बजाय ध्यान की इस यात्रा का आनंद लेना अति आवश्यक है। हम सब जानते हैं कि इंसान एक धार्मिक जीव है। हमारा जीवन धर्म पर आधारित है, या हम कह सकते हैं कि लोग सिर्फ व्यस्त रहने के लिए धर्म का पालन करते हैं। जापान में आधुनिक युग में भी दिनचर्या और धर्म का सही मात्रा में मेल जोल रखा गया है। जापान में विशेष रूप से कन्फ्यूशियस, बौद्ध और शिंतो धर्म माने जाते हैं। इनमें नियमों से भी ज्यादा धर्म को महत्व दिया जाता है। यहाँ व्यापार करते समय अंतिम नतीजों के बजाय प्रक्रिया, तरीकों और आप उस काम को कैसे करते हैं, इन बातों पर ज़्यादा महत्व दिया जाता है। ऐसा करना अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा है या नहीं, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। धार्मिक रिवाज हमें साधारण नियम और आसान सा मकसद दिखाते हैं, जिसकी वजह से हमें प्रवाह में जाने में मदद मिलती है।
एकदम बड़ा लक्ष्य हो तो उसे हासिल करना असंभव लग सकता है, लेकिन धर्म से हमें कदम कदम पर मार्गदर्शन मिलता रहता है और लक्ष्य पाने का प्रशिक्षण भी। जब भी आपका लक्ष्य बड़ा हो तो उसे टुकड़ों में विभाजित करें और फिर एक एक टुकड़े पर विजय हासिल करें। नतीजे की चिंता करना छोड़ दें, इससे आप अपने आप पर सकारात्मक परिणाम ला पाएंगे। आनंद काम में होना चाहिए, नतीजे में नहीं। जो लोग बहुत अधिक चीज़ें हासिल कर लेते हैं ना, वो आनंदित नहीं होते, बल्कि जो लोग ज़्यादा समय प्रवाह की स्थिति में होते हैं वो ज़्यादा खुश रहते हैं। अपना Ikigai ढूंढने के लिए प्रवाह का इस्तेमाल करें। उन सभी कामों को एक कागज़ पर लिख लें जिन्हें करते वक्त आप प्रवाह में जाते हैं। वो कौन सी गतिविधियां हैं जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद हैं? क्या आप उन्हें अकेले करना पसंद करते हैं या किसी टीम के साथ? आपको शारीरिक परिश्रम वाले काम ज़्यादा पसंद हैं या सोचने वाले काम? हो सकता है इन सवालों में आपको अपना Ikigai मिल जाए और जीवन को चलने का एक नया रास्ता मिल जाए। अगर ऐसा नहीं होता तो आप अपनी खोज जारी रखें। प्रवाह रहस्यमयी है, आप उसका अनुभव करके अपने Ikigai के नज़दीक पहुंच सकते हैं। तो जीवन दर्शन पर हमारी ये चर्चा चलती रहेगी, आप भी बने रहें हमारे साथ।